कौन सा कपड़ा चाहिए?
वही पता नहीं है ना, बड़ा सा कपड़ा।
तो बड़ा सा ढूंढ रहे, पुराने कपड़े इतने फेंके रहते हो, वहाँ मिल जाएंगे।
कौन सा बड़ा सा कपड़ा?
जा दे दे कोई से भी बड़ा सा सूती कपड़ा।
आप आओ तो
आ रहा हूँ, मैं भी आ रहा हूँ, चल। और यहाँ निक्की की रोटियाँ बन रही है, देख सकते हैं कितनी सुंदर रोटी बना रही है।
चप्पल मत पहना पहले।
तो बहुत ही अच्छी रोटी बनाती है निक्की, एकदम पतली पतली। तो आज नाश्ता ये बना रही है। तो अब चलते हैं बाहर, देखते हैं बाहर क्या क्या हो रहा है, क्योंकि इंजन सही करने वाला भी आया है काफ़ी दिनों बाद, लगभग दो हफ्ते बाद इंजन खोल खाल के चला गया और तब से बिल्कुल ही गायब हो गया। तो बाहर का मौसम तो देख सकते हैं कितना गर्म हो रहा है, सुबह सुबह एकदम ज़बरदस्त वाली धूप आ गई है। हेलो दोस्तों, आपको मेरा प्यार भरा नमस्कार, पहला राम राम। I hope कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और एकदम मस्त होंगे। तो स्वागत है आपका एक और नए ब्लॉग और एक और नए दिन में। सुबह के लगभग बज चुके हैं आठ और मौसम देख ही रहे हैं कितनी चटक धूप आई हुई है आज। बारिश तो दो चार दिन अच्छी खासी हुई, लेकिन कल से बारिश बंद है और बादल तो लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि बारिश आएगी, लेकिन गर्मी तो पूछो मत, ओए होए होए होए, पूरा पसीना पसीना देख सकते हैं। सुबह सुबह ही भीग चुका हूँ मैं। तो ये देख सकते हैं हमारे मिस्त्री साहब बहुत ही दिनों बाद आए, ईद के चांद हो गए एकदम। ये जैसी बारिश आई ऐसा लगा कि इनके वहाँ बाढ़ आ गई और ये बह गए कहीं, लेकिन मैं तो सोच रहा था बह गए, लेकिन ये आ गए हैं आज, शुक्र है।
बनाएंगे ठीक है,
चलो आज कर दो। अच्छा ये ये आदमी है, इसको तो मैं जानता हूँ। एक देख सकते हैं, एक चेला और आया है, पूरा लिया है भांडा बर्तन उठा के। और ठीक हो, यही नेपाल है।
बढ़िया।
अरे यार ये तो यहाँ भी आया है ट्रैक्टर सही करने।
ट्रैक्टर भी करता है वो तो।
ना और क्या, मैं तो आता रहता हूँ यहाँ,
तो तुम्हारे घर तो मैं आया था।
क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था ना भाई साहब।
अरे प्रधानमंत्री हो तुम, चलो ठीक है, इसको भी बढ़िया से कर दो।
हैं?
इसमें तेल है, तेल में पानी में डाल दियो, निकाल दिया तो धागे एकदम चमका के मस्त कर दो, इंजन देखते ही स्टार्ट हो जाए।
तेल नहीं उसमें, निकाल दिया, निकाल दिया।
ठीक है,
हाँ वो जो आप वीडियो मेरे कोई बात नहीं।
ऐसा ना
हाँ बढ़िया है। ये सब वीडियो में बनेगा, कैसा काम कर रहे हो और लोग भी देखेंगे। पैसा क्यों बिना तेल की नहीं चलती है?
तो तेल तो पड़ेगा यार, चलती हो।
अरे मिस्त्री हो यार तुम तो, जुगाड़ करके पानी वाला बना लो।
मैंने
शादी में कुछ नहीं रखा है, शादी नहीं है तो कोई बात नहीं, ठीक है नहीं?
नहीं शादी हुई
अरे यार अपना अच्छी तरह तो रहो, अपना मेंटेन करो, शादी भी हो जाएगी, ठीक है नहीं?
नहीं, बच्चे थे इनके यार, ऐसा नहीं
हाँ सब कुछ था, कोई बात नहीं, जो हो गया हो गया, वो बात गई, अब आगे देखो, ठीक है नहीं?
आप करना है यार
चलो फिर लिया तुम सामान ले आओ। तो ये देख सकते हैं खेतों का नज़ारा कुछ इस तरफ से है, और आज तो पानी भी है ही खेतों में फ़िलहाल। अगर पानी हमारा सूख जाता ना, हम तुम दोनों को बांध बांध के लाते हैं यहाँ पे।
ना भाई साहब, तभी तो बारिश हो रही, कोई दिक्कत तो है नहीं सर।
हाँ फिर ये तो अपना टूल भी नहीं संभाल के गए। मैंने कहा यार चलो इंजन तो है।
ना मैं रहने दो, घर ही तो पड़ा है यार,
अरे टूल टूल होता है, टूल की बहुत इज्जत करते हैं, हमें दर्द होता है, फिर हमें दर्द होता है, हम भी टूल टूल का यूज करते हैं।
और क्या, वो, वो जो है रोजी रोटी है अपना
बार बार मत भगाओ ऐसे, चार चक्कर तो गदरपुर के लगवा दिए।
ना। चार चक्कर
और पहले वो गेयर लाया, वो दूसरे साइज का आ गया, उसको निकालने गया, वो ने, वो बोला यार उसकी शाफ्ट बड़ी है और वो गेयर जाए, फिर ये वो पता नहीं कब चेंज करने गया।
अगर मैं आता ना,
हाँ हाँ मैं तभी पहचान लिया तुम्हें, तुम महिपाल हो करके। तुमने थोड़ा अपनी हालत तो डाउन कर रखी है, बस कुछ नहीं। और थोड़ा ये पीना खाना जो है ना, ये छोड़ दो बिल्कुल, बिल्कुल छोड़ दो, इंसान बन जाओगे, सब कुछ आ जाएगा तुम्हारे पास। अरे ये हुआ क्या मैं बताऊं तुम्हें, वो जो हमारा कार्तिक है खेत वाला, उसने इसमें थोड़ा सा मोबलेल हो गया कम, उस, उसने उसी में चला दिया।
बताओ। कम हो गया,
वो पकड़ बनाते गया, पकड़ बनाते गया, उसी चक्कर में इसका सत्यानाश हो गया।
उसी चक्कर में हो गया काम ये खराब।
और प्रियांशु भी देख रहा है एकदम गौर से, क्योंकि इसको भी बहुत शौक है इन चीज़ों का। ये भी जो इंजन गाड़ियाँ वगैरह वगैरह होती हैं, इनमें बहुत इंटरेस्ट लेता है खोलने में, उनको ख़राब करने में। पहले जो इसके लिए खिलौने लाते थे तो उनको एक ही दिन में पूरा पोस्टमार्टम कर देता था ये, और अभी भी वही हाल है इसका। तो देख रहा है, तो ज़रूरी है देखना, कुछ ना कुछ तो सीख ही जाएगा। तो इनको करने देते हैं काम और हम चलते हैं घर की ओर। पिंचू वो लिया तो गिलास लिया यार, पानी पी लेते हैं एक। बस मोटर ही चलाना बेटा, मोटर कम चलाया करो, नल में अच्छा खासा पानी आ रहा है तो हर, हर बात में मोटर मत चलाओ, ठीक है नहीं, आदत ख़राब मत करो अपनी ऐसी।
अरे वो बर्तन धोने के लिए चला रखी है, बर्तन धोने के लिए चलाई है।
लक्ष्मी के यहाँ देख सकते हैं, यहाँ बढ़िया ठंडा हो रहा है एकदम। अरे यार ये लल्लू बेचारा देख, मुझे देख के फिर उठ गया। लिया एक रो, रोटी ला दे रोटी।
उठा ही नहीं
अरे अभी उठा है ये। हाँ बेटा, अरे रोटी के लिए उठता है, इसको मैं रोज रोटी देता हूँ ना, तो ये रोटी मांगता है।
रोटी के लिए थोड़ी उठता है।
हाँ लच्छू, तो ये है देख सकते हैं हमारी लच्छू। तो दो तीन दिन से बरसात हो रही थी, तो आज काफ़ी दिनों बाद इनको बाहर बांधने का मौका मिला है। ये भी अंदर बहुत परेशान थे। है लल्लू, परेशान थे आप? परेशान थे हैं? चल लेके आ रहा प्रियांशु, लेके आ रहा है रोटी, लेके आ रहा है रोटी, लेके आ रहा है, ठीक है हो जाएगा।
चलिए मोटर पीछे नल है।
अच्छा यही ना ले, ठीक है पानी पी लेता हूँ पहले। आ हा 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 हा, नल से इतना ठंडा पानी आता है, फ्रिज की ज़रूरत ही नहीं है, एकदम ठंडा और शुद्ध पानी आता है। जो नल है हमारा लगभग 180 फीट गहराई पे उसको लगाया है, तो एकदम शुद्ध पानी आता है, पूरा फिल्टर होके आता है, तो कोई आरओ की ज़रूरत नहीं, कुछ नहीं है, और ना ही फ्रिज की ज़रूरत है, एकदम ठंडा। और जितनी ज़्यादा गर्मी पड़ेगी उतना ज़्यादा ठंडा पानी आता है, और जितनी ज़्यादा ठंड होगी उतना गर्म पानी आता है नल से। एक यही यहाँ की बहुत ज़बरदस्त वाली खूबी है। तो प्रियांशु लिया है लल्लू के लिए रोटी, उसको भी दे दे, आधा उसको दे, आधा उसको दे, दोनों को दे। हाँ देख कितनी रोटी खाता हो, छोटा छोटा करके दे, आराम से गिरना मत। छत में बहुत सारे गिरे हैं पता है अमरूद, सब इकट्ठा करके दे देना, वहीं सड़ रहे हो, छत भी ख़राब हो रही है। अमरूद का पेड़ हमारा आधा छत पर है और आधा नीचे है, उसकी टहनियाँ सब छत में गई हैं, तो देख सकते हैं कितने अमरूद गिरे हुए हैं। दे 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 दे, देख सकते हैं कितने प्यार से खाती है अमरूद, क्योंकि मीठा लगता है इसको, बहुत पसंद है अमरूद। नहीं तू भी खाएगा? एले एले एले, इतना बड़ा अमरूद, इतना बड़ा, अले तोड़ के देता हूँ, खाओ खाओ खा, हाँ खा जा, शाबाश, पहलवान हो गया रे बच्चा। तो प्रियांशु चढ़ा ऊपर छत में, वो देख सकते हैं वहाँ से लच्छू को दे रहा है अमरूद।
क्योंकि बहुत अमरूद गिरे हुए हैं छत पे। जितनी ज़्यादा बारिश होती है उतनी ज़्यादा अमरूद पकने लग जाते हैं। आजा नीचे, आजा नीचे, आजा।
मम्मी का है।
देखना कपड़े गंदे मत करना। तो ये इंजन से निकला है मोबिल ऑयल, देख सकते हैं इतना मोबिल ऑयल था।
तो बताओ ना कहाँ रखनी है।
तो ये अब ये कुट्टी मशीन में प्रयोग किया जाएगा इसका। तो अंदर अभी इसी कोने में रख दे, यहाँ पर रख दो, यहीं पर रख दे ढक के, और ऊपर से एक दूसरा वाला वो डाल दे ताकि कुछ जाए ना गंदा बंदा। फिर उसमें डाल देगा ना एक जर्किन में।
वो तो मैंने आके देखा,
तो कैसे मिस्त्री हो यार तुम लोग, तुम्हें उसका साइज़ का ही पता नहीं।
मैं तो पहले आके ही देख के बता दिया ये सतासी है।
हाँ कितने इसमें कितने का?
फिर मैं तो लाया पिचासी, पिचासी का लाया वो।
पिचासी का है? अच्छा सतासी लगेगा।
हाँ
क्यों चक्की मोड़ जाओगे तो क्यों फ़ोन देना है? हैं?
मैंने आज।
संडे है तो क्या हुआ, संडे तो हमेशा ही आता है। इसका मतलब है थोड़ा मैं तुझे फ़ोन दूंगा। मैं सिर्फ मैं सिर्फ तुझे किताब दे सकता हूँ
संडे तो फोन दे दो बस पढ़ाई के लिए।
पढ़ाई के लिए। जैसी किताब कहेगा, जो किताब कहेगा पढ़ने के लिए वो ला के दूंगा, लेकिन फ़ोन I am sorry मैं नहीं दे सकता बिल्कुल भी बेटा, है नहीं। क्योंकि जब तुम्हें अकल आएगी तब तुम कहोगे पापा तुमने हमें फ़ोन क्यों दिया, जब हम मांगते थे तो तुमने मना क्यों नहीं किया, हमें डांटा क्यों नहीं,
हाँ ये कहेगा बाद में
ऐसा कहोगे फिर। हाँ बाद में आओगे ना जब समय आता है। अभी तो बुरा लग रहा होगा पापा फ़ोन नहीं देते हैं, डांटते हैं, पटकारते हैं, हैं सबको।
डांटते हैं मारते हैं,
हाँ मारता तो नहीं हूँ खैर मैं, लेकिन डांटता हूँ थोड़ा, लेकिन ज़्यादा ही करेगा तो फिर तो लट उठानी भी पड़ेगी, मानेगा नहीं, मजबूरी है।
मजबूरी है फिर।
क्योंकि अभी तुम अकल के कच्चे हो, क्योंकि तुम अभी बच्चे हो, है नहीं। जब बड़े हो जाओगे तब सब याद आएगा, सब समझ आ जाती है, है नहीं। पहले हम भी यही सोचते थे यार हमारे माँ बाप क्यों डांटते होंगे, क्यों डांट रहे होंगे, क्यों ऐसा कह रहे होंगे, घूमने क्यों नहीं देते हैं, फिरने क्यों नहीं देते हैं हमें। अब हमें पता चला कि वो सही कहते थे जो भी कहते थे, क्योंकि अब हम भी माँ बाप बन गए तो हमें सब पता चल गया दिन दुनिया का, है नहीं। इसीलिए फ़ोन का बिल्कुल भी ध्यान हटा दो दिमाग से। हाँ इंटर कर लो, उसके बाद देखेंगे।
को खोल के क्या फ़ायदा
हाँ ठीक है, नहीं जो सही है चलने वाला है उसको खाली ज़बरदस्ती मत खोलना, और ये, ये मत कहना कि ये भी लेके आओ, है नहीं।
और क्या ना
कुछ चीज़ें जुगाड़ से भी चल जाती है, इंडिया में जुगाड़ चलता है बहुत ज़बरदस्त, जितनी नई चीज़ें नहीं चलती उससे ज़्यादा कई दिन तक जुगाड़ चलता है।
चलता हो।
फिर इंडिया का जुगाड़ पूरे विश्व में प्रसिद्ध है, हर चीज़ में इंडिया वाले जुगाड़ कर देते हैं। तो भ-, एक भैया कर रहे हैं पार्ट्स की धुलाई, एक भैया चले गए पार्ट्स लेने, तो उनको टाइम लगेगा थोड़ा आने में। और हाँ तो बादल भी आ गए, कहीं बरसात हो गया तर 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 तो बस हो गया काम, फिर बच गया इंजन, फिर फिर एक हफ्ते के लिए कहेगा वो हाँ भैया बारिश आ रहा, फिर अगले इतवार को ही आएगा।
जब मैं आया हूँ ना तो करके जाऊंगा मैं तो।
हाँ मैं हम छोड़ेंगे भी नहीं, बांध देंगे तुम्हें इंजन के साथ, दोनों को पहिए के साथ घूम बांधेंगे।
हमें हमें क्या बांधोगे आप? हाँ, क्योंकि मैं तो करके बिना करे मैं जाऊंगा नहीं यहाँ से।
ए, हाँ एक को पेड़ से बांधेंगे, एक को इस इंजन से, और बताएंगे बताओ हम बांध रहे, तुम बताओ।
अब चलते हैं नाश्ता करने, नाश्ता भी नहीं किया मैंने। और इधर कैंडी भी घूम रहा है। तूने तो पेट पूजा कर ली बेटा, है? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, हैं?
ये खाना नहीं, अभी एक और कुत्ता आएगा वो खाएगा तो फिर खराब हो जाएगा।
और तेरा क्या है हिसाब किताब भाई? हाँ भाई साहब, तुम्हारा क्या हिसाब किताब है? ये कौन खाएगा? हैं, दोस्त के लिए रखा हुआ है ये? हैं, पिटाई करूं इसको, खा चल।
हाँ अभी इसका दोस्त आता है फिर वो खाता है तो
और ऐसे फेंका क्यों है ये?
मुझे क्या पता।
ऐसे फेंका मत करो अनाज को, एक उसमें दे दो, किसी बर्तन में दे दो, ये बर्तन रखा हुआ है। ले बेटा चल, नहीं खाएगा ये, ले जा इसको, ले जा रहे हैं हम, नहीं खाएगा ये, सोए रहा तू ऐसा।
खोलो।
हाँ तो अमरूद तो बहुत पके हैं भैया, एक आध अमरूद खा ही लें हम भी, नीचे नीचे ही लगे हुए हैं।
हाँ यार ये भी खराब हो गई।
हम्म, एकदम बढ़िया हो रहा है मीठा।
ओ पापा
और प्रियांशु करने लग गया कुत्ती काटने की तैयारी।
आ गए थे।
और जो सीख गया होगा दाल लगाना, लक्ष्मी का है देख रही है। अल्लाह खा जा,
कल इतने सारे छत में अमरूद गिरे थे, कल भी दिए मैंने।
थोड़ा कच्चा, हाँ चबा भी नहीं पा रही है, आराम से खा।
गाय के ऊपर के दांत नहीं होते ना?
होते हैं पीछे साइड के होते हैं, पता नहीं ऊपर के।
नहीं होते हैं, मैंने किताब में पढ़ा था।
हम्म, खा खा। तो आज तो सुबह सुबह ही बादल लग चुके हैं, ऐसा लग रहा है कि बारिश आएगी, क्योंकि गर्मी भी बहुत हो रही थी। बारिश आ जाएगी तो बढ़िया हो जाएगा, क्योंकि कल तो बहुत ही खतरनाक वाली गर्मी थी, रात को भी ढंग से नींद नहीं आई, पसीना पसीना एकदम। तो ये देख सकते हैं कितने ख़तरनाक वाले बादल आ गए अभी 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 थोड़ी देर पहले तो धूप आई थी। बाकी तो बढ़िया है, बारिश आ जाएगी, लेकिन थोड़ा सा टेंशन ये हो रहा है कि आज इंजन बांधने वाले आए हैं बड़ी मुश्किल से, तो थोड़ा काम में दिक्कत हो जाएगी। ये लगे पड़े हैं भैया ज़ोर शोर से, और प्रियांशु एकदम नज़रें गड़ा के बिल्कुल तीखी नज़र से देखा हुआ है, पारखी नज़र से। तो अब मैं नाश्ता कर ही लेता हूँ, काफ़ी टाइम हो गया इधर उधर भागते भागते, और मौसम भी बढ़िया वाला हो चुका है एकदम, बादल लग चुके हैं, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। तो आ चुका हूँ मैं अंदर। लाओ भाई हमारा नाश्ता लाओ,
हाँ ना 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 नहीं।
नाश्ता दो, नाश्ता मिलेगा? नाश्तो मिलेगा नाश्तो। इधर देख सकते हैं धर्मपत्नी जी का साफ सफाई का काम चल रहा है जोर शोर से। तो आज नाश्ते में बनी हुई है भिंडी की सब्जी, और वो भी लोहे की कढ़ाई में, बहुत बढ़िया। और रोटी शोटी तो बनाई थी लड़की ने, देख सकते हैं रोटियां बनाई हुई है। अब इसमें लगाते हैं घी और मट्ठा है पीछू है, दे तो मट्ठा दे। तो टाइम हो चुका है लगभग बारह बजने वाले हैं, और थोड़ी देर पहले तो ऐसा लग रहा था कि बारिश आएगी, लेकिन अभी इतनी ज़बरदस्त वाली धूप आ गई है, ऐसा लग रहा है जल जाएंगे। भयंकर। पानी पिला, पिलाया उसको? अरे पानी पी लो भैया, तो वो भैया लगे हुए हैं अभी इंजन बांधने में। तो और इसमें हाथ लगाओ तो ऐसा लग रहा है बिल्कुल जला दे रहा है। अगर इसमें रोटी डाल देंगे ना रोटी बन जाएगी, इतनी गर्मी है। बहुत ज़बरदस्त वाला गर्मी हो रहा है यार आज तो, भयंकर। इतना तेज़ धूप तो आया नहीं पहले भी, बरसात हो गई तो और तेज़ धूप आने लग गया। जब तक ठंडा ठंडा मौसम था, कभी ये कभी वो, कभी ऐसा कभी वैसा, अब खाओ गर्मी, ठीक है। आह, बहुत गर्मी है, इतनी गर्मी है, ये बुरुश भी इतना गर्म हो गया धूप में रखे हुए, हाथ नहीं लगाया जा रहा इसमें। आज तो बारिश आएगा दादा पक्का, दादा नहीं टूटेगा इसे, तो यहाँ से नहीं रोक लें करो। तो अब जोर शोर से लग गए हैं, देख सकते हैं दूसरे वाले भाई साहब भी आ चुके हैं। अब सब सामान आ गया और अब मैं जाऊंगा भी नहीं बार बार, अगर कुछ रह भी गया तो ये जाएगा पैदल, पैदल दौड़ लगा के जाएगा।
अब कुछ नहीं जाना, कुछ नहीं जाना वो।
भाई साहब गर्मी से तो बिल्कुल हालत ख़राब हो चुकी है, देख सकते हैं पूरा मैं भीग चुका हूँ। ऐसा लग रहा है कि मैंने नहा रखा है, लेकिन मैंने नहाया नहीं है। गर्मी हो रही है बहुत ज़बरदस्त वाली, रुका नहीं जा रहा एकदम बाहर। ओहो, पानी पी पी के परेशान है, पसीना निकल निकल के परेशान है। तो ये देख सकते हैं पूरा इंजन बांध दिया है, दो बंदे लगे हैं इसलिए जल्दी हो गया, नहीं तो एक बंदा तो घूमते ही रहता। चक्कर आने को है बिल्कुल, ऐसा लग रहा है चक्कर आ जाएगा थोड़ी देर में। पानी पी पी के काम चला रहे हैं क्योंकि काम भी करना बहुत ज़रूरी है। वाह, अभी थोड़ा छाया आ गई, थोड़ा सुकून मिल रहा है। तो ये देख सकते हैं दोनों मिस्त्री लगे हैं ज़ोर शोर से, पसीने से हालत देख सकते हैं भाई की, बिल्कुल नहा लिया है एकदम गर्मी से। कोई बात नहीं, बारिश आएगा उसमें जम कर नहा जाना, खलियान में बैठ जाना एकदम दो घंटे एकदम, जितना गर्मी हो रहा ना अभी ठंडा हो जाएगा एकदम।
करो ऑन। कट दे यार। भीग गए पूरा।
तो टाइम हो चुका है लगभग तीन बज चुके हैं और इंजन भी सही हो चुका हमारा, देख सकते हैं। और आपने देख भी लिया होगा पानी भी निकल गया इससे और स्टार्ट भी हो रहा है अब आसानी से। और अब हम सामान वामान समेट रहे हैं, देख सकते हैं प्रियांशु वहाँ वो कट्टे वट्टे बह गए तो उनको लेके आ रहा है। तो मैं भी पूरा भीग चुका हूँ, देख सकते हैं। और बारिश का भी मौसम हो रहा है अभी, पता नहीं बारिश आती नहीं आती है। तो आज का ब्लॉग अब करते हैं यहीं पर एंड। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं एक और नए ब्लॉग के साथ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। Bye bye.
तो ये देख सकते हैं कुछ ऐसा मौसम हो चुका है अभी, जिस प्रकार बहुत ही ज़बरदस्त गर्मी हो रही थी, धूप से एकदम जल गए यहाँ पर इंजन सही करते करते। तो अभी थोड़ा बारिश का मौसम हो चुका है, बारिश आ जाएगी तो एकदम बढ़िया हो जाएगा, मस्त हो जाएगा। तो देखते हैं बारिश आती है नहीं आती है।